हेलो बच्चों, welcome to Harsh public school Gurugram YouTube channels. तो लास्ट लेक्चर आपने देखा था बच्चों चैप्टर टू का Roman numerals का मैंने आपको कंप्लीट करवाया था। अगर आपने वो नहीं देखा है देखो, जिसमें आपको एकदम ए टू जेड समझ में आ जाएगा कि कैसे रोमन नंबर्स को हम हिंदू अरबिक न्यूमरल में लिखते हैं और हिंदू अरबिक को कैसे हम रोमन नंबर में लिखते हैं, कितनी रोमन्स नंबर होते हैं, ये सभी चीज़ें मैंने लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस।
पहले
अगर आपने देख रखा है तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है।
किया।
तो उन्हीं के अकॉर्डिंग आज जो है बच्चों Chapter Test है, तो चलिए इनको आज हम कंप्लीट करेंगे Chapter Test को, राइट। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है match the right numerals of the two columns, right, columns A and column B, यानी दो कॉलम्स है आपको, which indicate the same number. अच्छा, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हिंदू अरबिक numerals में दे रखा है और यहाँ पे Roman numerals में देखे, इसका जो भी आपको ये जो फाइव्स दे रखे वैल्यू सभी इसका इसमें है, बट आपको देखना है कि ये इसमें कौन से डिजिट्स इनके सेम वैल्यू है वो आपको मैच करना है। It means ये 18 है तो इसमें 18 कौन सा है वो आपको दिखाना है, 37 है तो 37 इसमें कौन है वो दिखाना है, 29 है तो 29 कौन है वो आपको दिखाना है। समझ आ रहा है? ओके, तो अब देखो 18 है तो इसमें से सर्च करो 18 क्या होगा, तो 18 आपको पता है बच्चों 10 और प्लस 8 होता है, तो 10 प्लस 8 देखो किस में है, तो देखो ये 10 हो गया और ये 8 हो गया, तो 10 प्लस 8 18 होता है, तो 10 प्लस 8 आप यहाँ इससे क्या करेंगे, मैच कर देंगे, ठीक है। अब देखो ये क्या है, 37 है, तो 30 प्लस 7 होता है, 30 प्लस 7 तो 30 प्लस 7 देखो 3x plus 7 तो ये रहा आपका। तो इस तरीके से आप सोचेंगे, राइट, और फिर आप मैच करेंगे। ये देखो 29 है तो 20 प्लस 9 को देखना है आपको, तो 20 प्लस डबल एक्स होता है, तो डबल एक्स आई एक्स हो जाएगा 29, तो आप इसके साथ ये मैच करोगे। अब यहाँ पे दे रखा है 12 आपको, तो 12 किस में होगा, 10 प्लस 2 होता है, तो 10 प्लस 2 देखो ये रहा, तो 10 प्लस 2 इस तरीके से आप मैच करोगे। और 14 है तो 10 प्लस 4 14, तो 10 प्लस 4 14, तो आप इस तरीके से मैच करोगे, राइट। तो इस तरीके से आपको थिंक करना है और फिर उनके अकॉर्डिंग मैच कर देना है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या है आपको, put the sign greater than, less than और equal, तो ये तीनों सिंबल्स आपको पुट करना है। तो देखो ये क्या है, 13 है और यहाँ पे क्या दे रखा है, 10 प्लस 3 13 होता है, 10 प्लस 3 13 हो गया, तो दोनों इक्वल है, तो यहाँ पे इक्वल का साइन लगाएंगे। अब यहाँ पे देखो 10 प्लस 2 12 और ये क्या है 1, और ये क्या है पहले स्मॉलर वैल्यू है फिर लार्जर, तो माइनस हो जाता है, तो it means ये 9 है और ये 12 है, तो क्या होगा बच्चों 12 बड़ा होगा, तो इस तरीके से आप सिंबल लगाइए। अब यहाँ पे देखिए 10 और 10 20 और 6 26 है, ये देखो 10 और 10 और ये 9 29 है, तो ये बड़ा पार्ट बड़ा है, तो आप इसको क्या करेंगे इस तरीके से सिंबल लगाएंगे।
अब यहाँ पे देखो टेन है और ये क्या है नाइनटीन है, तो सॉरी टेन टेन क्या हो गया ट्वेंटी, और ये हो गया आपका टेन और ये नाइन, नाइनटीन हो गया, तो ट्वेंटी बड़ा हुआ नाइनटीन से, तो आप इस तरीके से लिखेंगे। समझ आ गया क्या अच्छे से? गुड। अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है write the Roman numerals before after the given Roman. अच्छा, ये रोमन नंबर दे रखा है, इससे कह रहा है बिफोर क्या होगा और आफ्टर क्या होगा, राइट, समझ रहे हो ना। जैसे मान लो यहाँ पे हमने थ्री लिखा तो थ्री से पहले क्या होता है टू, तो वही आपको रोमन में लिखना है, और थ्री के बाद क्या होता है फोर, तो ये लिखना है। तो यही चीज़ आपको यहाँ रोमन में करना है। ये देखो ट्वेंटी है तो ट्वेंटी से पहले क्या होगा नाइनटीन, तो नाइनटीन का रोमन लिखो एक्स आई एक्स लिखो, और यहाँ पे ट्वेंटी तो आप यहाँ पे ट्वेंटी का रोमन ट्वेंटी वन होगा तो ट्वेंटी वन लिखोगे ऐसे। अब ये देखो क्या है नाइन है, तो नाइन से पहले क्या होगा एट होगा, तो आप एट लिखिए, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा इसके बाद क्या होगा टेन, तो यहाँ पे टेन लिखिए। अब देखो thirty ten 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 thirty हो गया, और ये फोर थर्टी फोर, तो थर्टी फोर से पहले क्या होगा थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री लिखिए, टेन ट्वेंटी थर्टी और ये क्या होगा थ्री, थर्टी थ्री होगा, और यहाँ पे thirty five ten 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 thirty और ये क्या हो गया वी थर्टी फाइव। अब ये ट्वेल्व है तो ट्वेल्व से पहले क्या होता है इलेवन, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे एक्स और आई इलेवन, और ट्वेल्व के बाद थर्टीन तो एक्स ट्रिपल आई लिखेंगे, तो इस तरीके से आपको लिखना है। तो आफ्टर बिफोर भी आपको अच्छे से समझ आ गया। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है, write the following as a Roman numerals, ठीक है। अब आपको कुछ वर्ड्स में दे रखा है, स्टेटमेंट में दे रखा है, और आपसे कह रहा है कि इनका रोमन नंबर बताओ। तो number of days in a week, तो वन वीक में कितने डेज होते हैं पता है आपको, राइट, सेवन डेज होता है। तो सेवन को कैसे रोमन में लिखोगे ये आपको लिखना है यहाँ पे। तो सेवन ऐसे लिखते हैं तो ऐसे लिख देंगे कि number of days in the month of February of a leap years. देखो बच्चों leap year जो होता है ना फोर इयर्स के बाद आता है, तो कह रहा है कि leap years में जो फरवरी का मंथ उसमें कितने दिन होते हैं, तो फरवरी का जो मंथ होता है नॉर्मली जो होता है ट्वेंटी एट डेज का होता है, और जब leap years आता है ना तो ट्वेंटी नाइन डेज होता है। तो ट्वेंटी नाइन का आपको रोमन लिखना है, तो यहाँ पे लिख देंगे बच्चों एक्स एक्स ट्वेंटी और यहाँ नाइन, तो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। The number of hours in a day, तो वन डे में कितने आवर्स होते हैं। डे मतलब क्या होता है बच्चों, आपको डे और नाइट दोनों लग जाता है, राइट। वन डे एक दिन में कितने, तो बारह घंटे का रात होता है, बारह घंटे का दिन मान के चलो तो ट्वेंटी फोर हो गया, तो ट्वेंटी फोर आपको रोमन में लिखना है। ये हो जाएगा टेन ट्वेंटी और ये हो गया ट्वेंटी फोर।
ठीक है, अब आपको क्या पूछ रहे हैं, number of teeth a normal adult, normal adults को कितने टीथ होते हैं? चाइल्ड का अलग होता है बच्चों, तो ये ध्यान रखना। एडल्ट मतलब क्या हो गया, ह्यूमन जो 18 इयर्स प्लस है, समझ रहे बात को, तो उसमें कितने टीथ होते हैं? तो जो होता है बच्चों उसका थर्टी टू होता है। क्या होता है, थर्टी टू। तो टेन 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 कितने हो गए, थर्टी, और टू लिखना है तो टू लिख दीजिए, थर्टी टू। तो टोटल जो होता है नॉर्मल एडल्ट के पास थर्टी टू टीथ होते हैं। तो I hope आपको ये Chapter Test अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ ये सेकंड चैप्टर भी आपका कंप्लीट होता है न्यू लर्निंग कंपोजिट मैथ्स का, राइट। तो मिलेंगे नए चैप्टर के साथ, नए चैप्टर्स एंड नए एक्सरसाइज के साथ बहुत जल्दी। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपको इस पे न्यू लर्निंग कंपोजिट्स मैथ्स के कंप्लीट डिटेल्स कराए जाएंगे, ए टू जेड कराए जाएंगे बच्चों, राइट।